वेल्कम बैक टरेशनल स्मार्टेश क्लब इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं बैंक निफ्टी के बारे में निफ्टी का विव अलड़ी शेर किया है उपर कार्ड पर क्लिक करके देख सकते हैं बैक निफ्टी के बारे में बात करें तो डेफिनेटली जिस तरह से ग्लोबल संकेट नेगेटिव आ रहे थे एक गैप डाउन ओपनिंग हुई और यह गैप डाउन ओपनिंग के बाद में अच्छा खासा फॉल देखने को मिला इंपोर्टन सपोर्ट लेबल थे 33,760 का 33,370 का 33,370 का 33,600 के आस पास का एंडें 33,257 तीनों के तीनों लेबल तूटते हुए आज इंटरे में नजर आ हैं बीच का कुछ टाइमिंग अलिट से 11 बजे से लेके अप लगबाग लगबाग धाई बजे तक का जो टाइमिंग था वो साइडवेज मुवमेंट होता रहा और कहीं ना कहीं ऐसा फील रहा था कि इस साइडवेज मुवमेंट के बाद में एक अपवर्ट रैली देखने को म मिल सकते हैं कि 33,400 एक अच्छा सपोर्ड का काम अभी तक कर रहा था लेकिन वह भी आखरी के 45 मिनट में तूटते हुए नजर आ है सिर्फ एक पॉजिटिव बात जो आपको बैंक निफ्टी से आज के दिन में देखेगी कि 33,257 के नीचे तो गय है पर वो क्लोजिंग नही रहता है उस सपोर्ड को तोड़के हम नीचे की तरफ काम कर रहा है तो पहला चीज आपके लिए उपर जाते समय 33,500 एक रिजिस्टिंस का और पणिया रिजिस्टिंस का काम करते हुए नजर आ सकता है इसे गैप अप ओपनिंग हो तो ही तूटता हुए नजर आएगा नही तो डेफिनेटली आपके लिए बड़ा रिजिस्टिंस का काम करेगा दूसरा 33,77, 33,760, 33,984 आपके लिए इंपोर्टन रिजिस्टिंस का काम अप करेगा यह उपर जब भी इन लेबल के आसपास में मिले तो एक बार शॉर्ट क्रिएट कर लेना चाहिए फिनाल के माहल के इंदर में यह इंडिकेट कर रहे हैं यह जो गैप डाउन ओपनिंग हुई है यह आपके लिए बड़ा रिजिस्टिंस का काम करने वाला है आने वाले कुछ दिनों तक जो की 33,984 से लेके 34,185 के बीच का यानि 200 पॉइंट का यहां पर जब भी आपको दीखे किसी रिजन क वैसे डिफिनिटली इसके आस-पास पे आपको शॉट करेट होते हुआ नजर आएगा लगली बाइचार्स अगर टूटा भी तो 34,354 एक बड़ा रिजिस्टिंस है यह उसी तरह रियक्ट करेगा जिस तरह 36,640 तरह 36,660 का लेवल रियक्ट कर रहा था जहां पर हम उसके जब उसके नीचे काम करना चालो कि अभी तक उसे तोड नहीं पाया हुआ है तो यह उसी तरह से रियक्ट करने वाला है तो बाइच करने के लिए अभी मार्केट नहीं बना हुआ हुआ है अगर आप देनी के एंगर में देखेंगे तो आज की जो क्लोजिंग है यह सेकंड फेबरुरी के बाद की वर्स्ट क्लोजिंग है आज की और अगर कहीं हम नीचे की तरफ क्लोज कर जाते है नीचे 33,000 तोड के नीचे की तरफ जाते है तो बजट दे के दिन जो लॉंग हमने बनाया था वह फर से तूटता हुआ नजर आएगा और नीचे की तरफ आपके सा 10 दिन का कैंडल देखने को मिल रहा है जो नीचे की तरफ बाय और डिप स्ट्राइजी नहीं होनी चाहिए अगर ऑप्शन चैन देखेंगे तो ऑप्शन चैन के अंदर में दो दिन से यानि कल तक बहुत जादा पोजिशन खड़ी नहीं ती आज पोजिशन बिल्डप हो ग जिस तरह का आज के दिन में पोजिशन बना है दमा के कॉल राटिंग की गई है और पुट अन्वाइन देखने को मिली होई है अगर आप पोजिशन देखेंगे तो एड़ बनी मस्ट बी समयर क्लोस तो 33,300-33,400 बट पोजिशन 33,500 के डिसकस करेंगे क्यों कि आज के दिन मे अन्वाइन होते हुए नजर आ रहा है पुट ऑप्शन में 33,500 जो अपने अपने मैसेज देने के लिए काफी है कि मार्केट उपर जाने के मून में आप तो नजर नहीं आ रहा है फिलाल दो दिन या कल की एक्सपारी में नजर तो नहीं आ रहा है उपर की तरफ अच्छी अच्छी खासी आपको राइटिंग देखने को 34,000 पे थे 4,500 पे और उसी तरह से आपको 35,000 पे भी अच्छी खासी राइटिंग देखने को मिल रही है एडिशन सबसे ज्यादा कहा पर हुआ है सबसे ज्यादा एडिशन आज के दिन में 34,000 जो इंडिकेट कर रहा है कि कल अब 34,000 नहीं तोड़ते हुए नजर आएंगे तो प्रेशर इंडेक्स के उपर में है और अब यह दिख रहा है अन्वाइंडिंग आपको देखने को मिली यह उसका एक हिंट है कि जो नस्दीक की कॉल राइटिंग थी या पुट राइटिंग थी वह भागते हुए नजर है रहा है रहें रहें कि जो रहें हो सकती अगर 33,000 नहीं तोड़ते हैं तो सकते हैं और अगर 33,000 तूटा तो 3500 की आश्वास की क्लोजिंग आते हुए नजर आ सकती है वह बहुत ही निगेटिव हो जाएगा बिच्व नहीं साथ नेचे आख में करना करना चालो करेंगे So this is all about bank nifty. Hope आपको वीडियो पसंदा रहेगा, आपको वीव पसंदा रहेगा, अगर वीडियो पसंदा थो, वीडियो को जरूर लाइक करेगा, दोस्तों के साप में शेयर करेगा, At the same time, Thank you very much for watching this video, Hope अपने चैनल को सबस्क्राइब कर लिया होगा, और आने वाला वीक आने वाली एक्स्पाइर जो आपके लिए सूरदार होगी थैंक यू बरी मच पर वाचिंग अगें इस वीडियो गुटनाइट